पहला चेंज है public provident fund को लेकर, जो एक अप्रैल से लागू हो जाएगा। आप करंटली जहां पर जॉब कर रहे हैं, अगर वहां आपका PPF अकाउंट है तो जब भी आप जॉब चेंज करेंगे तो आपका PPF अकाउंट ऑटोमेटिकली दूसरी कंपनी में ट्रांसफर कर दिया जाएगा, जबकि पहले एम्प्लॉयज को मैनुअली अकाउंट ट्रांसफर करना पड़ता था, लेकिन ईपीएफओ ने इसे ऑटो मोड में डाल दिया है, जो कि एम्प्लॉयज के लिए एक बहुत बढ़िया न्यूज है। ये जो दूसरा चेंज होगा ये NPS होल्डर्स की सेफ्टी को और ज्यादा बढ़ाने के लिए किया गया है। आजकल के साइबर फ्रॉड को देखते हुए पीएफआरडीए ने NPS के लॉगिन सिस्टम में चेंज किए हैं। मींस कि जब भी कोई अपने NPS अकाउंट में लॉगिन करेगा तो उसे टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन प्रोसेस को पूरा करना होगा और ये चेंजेस नए और पुराने दोनों तरह के NPS सब्सक्राइबर्स के लिए हैं। NPS सब्सक्राइबर्स को पहले स्टेप में आधार वेरिफिकेशन करना होगा और दूसरे स्टेप में मोबाइल पर आए ओटीपी के साथ वेरिफिकेशन करना होगा। नेक्स्ट चेंज है PPF और सुकन्या अकाउंट होल्डर्स के लिए। आप जानते हैं कि PPF और एसएसवाई में अकाउंट बंद होने से बचाने के लिए हर साल एक मिनिमम इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है, जो कि PPF में है पाँच सौ रुपए पर ईयर और एसएसवाई में दो सौ पचास रुपए पर ईयर। लेकिन अगर आप ये मिनिमम इन्वेस्टमेंट भी नहीं कर पाते तो आपका अकाउंट डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा और दोबारा से एक्टिवेट करवाने के लिए पेनल्टी देनी होगी। सो PPF और एसएसवाई होल्डर्स इस बात का ध्यान रखें कि वो इकतीस मार्च से पहले पहले ये मिनिमम पेमेंट कर। ये थी वो सारी अपडेट्स जो आपके लिए जाननी बहुत जरूरी थी। आई होप आपको हमारी video अच्छी लगी होगी। Thank you.